नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के किसान पिछले दो साल से सूखा की मार झेल रहे, सरकार ने केंद्र के पास नहीं किया आवेदन। झारखंड के किसान पिछले दो साल से लगातार सूखा की मार झेल रहे हैं। 2023 भी झारखंड के किसानों के लिए अच्छा नहीं रहा। झारखंड के मुख्य फसल खरीफ में किसान धोखा खा गए। धान झारखंड की मुख्य फसल है। इस वर्ष भी समय पर बारिश नहीं होने से धान की उपज बहुत ही कम हुई है। इस वर्ष 2023 के खरीफ सीजन में भी करीब 201 प्रखंडों में सामान्य से कम बारिश हुई। कृषि विभाग इन प्रखंडों की जमीनी हकीकत की भी पता कराई, लेकिन राहत के लिए केंद्र सरकार से आग्रह नहीं किया गया। राज्य सरकार को अक्टूबर तक केंद्र के पास सूखा राहत के लिए आवेदन करना था, लेकिन नहीं किया। बता दें, इस वर्ष राज्य सरकार ने सूखा प्रभावित किसानों को सहयोग करने के लिए फसल राहत योजना का लाभ देने का निर्णय लिया है। इसके लिए 14 लाख से अधिक किसानों ने आवेदन किया। इसके तहत किसानों को 30 से 50 फीसदी नुकसान होने पर तीन हजार रुपये प्रति एकड़ दिया जाता है। वहीं 50 फीसदी से अधिक नुकसान होने पर चार हजार रुपये प्रति एकड़ देने का प्रावधान किया गया है। राजभवन के पास पारा शिक्षकों का हल्ला बोल, पुलिस ने सीएम आवास जाने से रोका। अस्थायीकरण की मांग को लेकर मंगलवार को सीएम आवास घेरने निकले टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षक राजभवन के पास ही रोके गए। पहले उन्हें मोराबादी मैदान में एकत्रित होने की अनुमति नहीं दी गई। बाद में राजभवन से पहुंचे टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षकों ने राजभवन के समीप ही जमा होकर सीएम आवास की ओर बढ़ने का प्रयास किया। वहां मौजूद पुलिसकर्मियों ने उन्हें आगे बढ़ने नहीं दिया। पारा शिक्षकों ने वहां सभा आयोजित कर अपनी मांगों को लेकर नारेबाजी भी की। इसी बीच पारा शिक्षकों को वार्ता के लिए आमंत्रित किया गया, लेकिन पारा शिक्षकों ने कहा है कि जो भी वार्ता होगी वह धरना स्थल पर ही होगी। बाद में राज्य समन्वय समिति के सदस्य विनोद पांडे तथा योगेंद्र प्रसाद महतो धरना स्थल पर पहुंचे। दोनों ने पारा शिक्षकों से कहा है कि साल के अंतिम सप्ताह होने के कारण बातचीत में अधिकारी उपस्थित नहीं रहेंगे। आपकी सरकार आपके द्वार में आवास के लिए 30 लाख आवेदन। 24 नवंबर से आरंभ हुई आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान अब अंतिम चरण में है। 27 को लातेहार और 29 दिसंबर को रांची में अभियान का समापन होगा। इस दौरान संतावन लाख पैंतीस हजार नौ सौ चौंसठ आवेदन विभिन्न योजनाओं के लिए आए हैं, जिसमें उन्नीस लाख चौहत्तर हजार दो सौ अठहत्तर आवेदन का निष्पादन ऑन स्पॉट हो गया। शेष की प्रक्रिया चल रही है। इसी अभियान में सरकार ने अबुआ आवास योजना के लिए भी आवेदन मंगवाया था। सरकार ने इस योजना के तहत तीन वर्षों में आठ लाख लोगों को तीन कमरे का मकान उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा था, पर 26 दिसंबर तक सर्वाधिक आवेदन अबुआ आवास योजना के लिए ही आए हैं। बता दें, अब तक तीस लाख चार हजार दो सौ एक आवेदन आ चुके हैं, यानी राज्य में तीस लाख से अधिक लोग अभी भी बेघर हैं। फिलहाल सभी आवेदनों की स्क्रूटनी हो रही है।
साहेबगंज में आज से शुरू होगी धान की खरीद। साहेबगंज जिले में सरकारी स्तर पर धान खरीदने के लिए 30 केंद्र बनाए गए हैं। बुधवार से इन केंद्रों पर धान की खरीद शुरू की जाएगी। जिला आपूर्ति पदाधिकारी अमर प्रसाद ने बताया है कि केंद्र सरकार ने साधारण धान का इक्कीस सौ तिरासी रुपये व एक ग्रेड धान का बाईस सौ तीन रुपये इस बार न्यूनतम समर्थन मूल्य तय किया है। राज्य सरकार दोनों किस्म के धान की खरीद पर एक सौ सत्रह रुपये अपने स्तर से बोनस देगी। इसी प्रकार प्रति क्विंटल साधारण धान बेचने पर तेईस सौ रुपये व एक ग्रेड का धान का तेईस सौ बीस रुपये संबंधित किसान को मिलेगा। दरअसल इस साल राज्य में किसानों से सरकारी केंद्र खोलकर धान खरीदने में थोड़ा विलंब हो गया है। जिले में अब तक पंचानवे फीसदी के आसपास धान कट चुका है। नए साल में नहीं मिलेगा मुफ्त राशन, आम जनता को होगी परेशानी। नए साल में इस बार गरीबों को राशन नहीं मिल सकेगा। यह जानकारी सोमवार को डोरंडा के शिशु सदन स्कूल परिसर में fair price shop dealers association की जिला स्तरीय बैठक में जिला अध्यक्ष ज्ञानदेव झा ने दी है। उन्होंने बताया है कि दुकानदार विभिन्न मांगों को लेकर आंदोलनरत है। उन्होंने कहा है कि केंद्र व राज्य सरकार पीडीएस दुकानदारों के बकाये कमीशन को देने में आनाकानी कर रही है। पीडीएस दुकानदारों को कमीशन का पैसा नहीं मिलने से उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो चुकी है। कई बार कमीशन समेत अन्य मांगों को लेकर बैठक भी हो चुकी है। इसके बाद भी पीडीएस दुकानदारों की मांग पूरी नहीं हो सकी। इससे पीडीएस दुकानदारों में सरकार के प्रति नाराजगी है। प्रदेश महामंत्री सूर्य प्रताप सिंह ने कहा है कि पाँच लाख अड़तीस हजार पीडीएस दुकानदार इक्यासी करोड़ कार्डधारियों को अनाज वितरण करते हैं। इनको नजरअंदाज करने से आम आदमी की परेशानी होगी। सुरक्षा के नाम पर हाउस अरेस्ट हो रहे चिकित्सक। चिकित्सकों से रंगदारी मांगे जाने के विरोध में हड़ताल की तैयारी में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अधिकारी जुटे हैं। हालाँकि रंगदारी के लिए धमकी मिलने के बाद मेमको मोड़ स्थित स्वरमंगल नर्सिंग होम की संचालिका डॉक्टर स्वरमंगला प्रसाद को पुलिस ने सुरक्षा दी है। वहीं आईएमए के अधिकारी जिला प्रशासन और पुलिस की अब तक की कार्रवाई से संतुष्ट नजर नहीं आ रहे हैं। ऐसे में 30 दिसंबर से आहूत अनिश्चितकालीन हड़ताल होना तय माना जा रहा है। मामले आईएमए के अध्यक्ष डॉक्टर मेजर चंदन का कहना है कि रंगदारी को लेकर जिला प्रशासन और पुलिस द्वारा अब तक कोई ठोस कार्रवाई होता नहीं दिख रहा, सिर्फ आश्वासन दिया जा रहा है। गिरिडीह पुलिस ने बोलेरो से 40 लाख रुपए किया बरामद। पुलिस ने घोड़थंबा ओपी क्षेत्र के कोलडीहा के पास एक बोलेरो वाहन से 40 लाख रुपए नकद बरामद किया है, जबकि वाहन में सवार चार लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की रही है। बताया जा रहा है कि पुलिस को सूचना मिली थी कि दिल्ली से रंजीत राम नामक एक युवक छियासी लाख रुपए किसी के घर से लेकर भागा है, जो घोड़थंबा के गुंडरी में छिपा हुआ है।
इस युवक से राशि वसूलने के लिए दिल्ली से कुछ लोग स्कॉर्पियो पर सवार होकर सोमवार को गुंडरी पहुंचे और रंजीत राम को कुछ रकम के साथ अपने साथ ले गए। इसी बीच पुलिस को बताया गया कि एक बोलेरो पर कुछ लोग शेष 40 लाख रुपए लेकर कहीं जा रहे हैं। सूचना पर पुलिस ने कोलडीहा के पास वाहनों की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। हजारीबाग से आठ चोर गिरफ्तार। हजारीबाग जिले के चलकुसा प्रखंड के चौबे गांव में फेरी कर लॉटरी बेच रहे आठ लोगों को चोरी के शक में ग्रामीणों ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया है। बीते कुछ दिनों से चलकुसा प्रखंड में लगातार चोरी की घटना को अंजाम दिया जा रहा था। बीते सोमवार को जब बोलेरो वाहन से छह लोग लॉटरी बेचने आए तो लोगों को शक हुआ। इसके बाद जब ग्रामीण पूछताछ करने लगे तो वे भागने लगे। फिर ग्रामीणों ने पकड़कर उनकी जमकर धुनाई कर दी और उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया। थाना प्रभारी ओम प्रकाश पांडे कहा है कि विगत दिनों ग्राम अलगडीहा के अशोक मोदी के घर चोरी की घटना को अंजाम दिया गया था, साथ में मारपीट भी किया गया था। सरकार की चौथी वर्षगांठ पर होगा भव्य समारोह। रांची के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने मोराबादी मैदान में हेमंत सोरेन सरकार के चार वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में उनतीस दिसंबर को आयोजित किए जाने वाले राज्य स्तरीय कार्यक्रम की तैयारी का जायजा लिया। इस दौरान उप विकास आयुक्त दिनेश कुमार यादव, पुलिस अधीक्षक रांची राजकुमार मेहता, नजारत उप समाहर्ता केवल कृष्ण अग्रवाल, जिला कल्याण पदाधिकारी संगीता शरण एवं जिला जनसंपर्क पदाधिकारी डॉक्टर प्रभात शंकर समेत अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। डीसी ने पदाधिकारियों को दिशा निर्देश देते हुए कहा है कि लोगों को बैठने की समुचित व्यवस्था, कार्यक्रम स्थल में लोगों के लिए पीने का पानी, शौचालय और आस-पास साफ सफाई, कार्यक्रम के लाइव टेलीकास्ट, एलईडी की व्यवस्था, सुरक्षा व्यवस्था, वाहन पार्किंग, विभिन्न विभागों द्वारा झांकी प्रदर्शन समेत सारी व्यवस्था चुस्त दुरुस्त रखने को कहा। उन्होंने पदाधिकारियों को समय से पहले समारोह की तैयारी पूरी कर लेने का निर्देश दिया है। लातेहार से टीएसपीसी का सब जोनल कमांडर सहदेव गांझू गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने नक्सली संगठन टीएसपीसी के सब जोनल कमांडर सहदेव गांझू उर्फ सहादेव गांझू उर्फ रोशन जी उर्फ रंजन उर्फ रितेश जी उर्फ अभिषेक को गिरफ्तार किया है। उसकी गिरफ्तारी बालूमाथ थाना क्षेत्र के हेसाबार भांग जंगल से की गई। इस आशय की जानकारी पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने मंगलवार की देर शाम पुलिस मुख्यालय में आयोजित एक प्रेस वार्ता में दी। उन्होंने बताया कि 25 दिसंबर की रात सूचना मिली थी कि टीएसपीसी नक्सली संगठन का जोनल कमांडर आक्रामक गांझू अपने कुछ सहयोगियों के साथ बालूमाथ थाना के हेसाबार भांग जंगल में भ्रमणशील है और लेवी और रंगदारी वसूलने एवं किसी अप्रिय घटना को अंजाम देने की योजना बना रहा है।
Jharkhand से बिहार जा रही बस की हाईवा से टक्कर। Jharkhand के रांची जिले के ओरमांझी प्रखंड के उकरीद के समीप सड़क हादसे में बिहार के एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि चार लोग घायल हो गए। रिम्स में घायलों का इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि Jharkhand के जमशेदपुर से बिहार के आरा जा रही रात्रि बस द्वारा हाईवा को पीछे से टक्कर मारने के कारण यह हादसा हुआ। पुलिस ने सिंह बस और हाईवा को जब्त कर लिया है। मृतक का नाम विश्वनाथ सिंह बताया जा रहा है। वे बिहार के आरा के रहने वाले थे, जमशेदपुर में काम करते थे। इस हादसे में मृतक की पुत्री समेत अन्य घायल हैं। गर्भवती महिलाओं से ठगी करने वाले आठ साइबर अपराधी अरेस्ट। साइबर अपराधियों के खिलाफ चलाए जा रहे छापेमारी अभियान में गिरिडीह पुलिस को लगातार सफलता हाथ लग रही है। पिछले चार माह से साइबर अपराधियों के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाई की जा रही है। इस क्रम में 128 साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया। इसी कड़ी में अलग अलग थाना क्षेत्रों में चलाए गए छापेमारी अभियान में साइबर ठगी के आठ अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। ये गर्भवती महिलाओं से मातृत्व लाभ दिलाने के नाम पर ठगी करते थे। एसपी दीपक कुमार शर्मा ने प्रेस वार्ता कर यह जानकारी दी है। छापेमारी दल में साइबर डीएसपी संदीप सुमन समदर्शी के अलावा साइबर थाना प्रभारी अजय कुमार, पुलिस अवर निरीक्षक सरोज मंडल शामिल थे। सीएम हेमंत चतरा में बोले, अब गाँव से चलेगी आपकी सरकार। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि दिल्ली व रांची के एयर कंडीशनर रूम में बैठकर नहीं बल्कि अब गाँव से चलेगी हेमंत सरकार। गाँव सशक्त बनेगा तभी देश विकास करेगा। जब हमारी सरकार बनी थी तब राज्य में समस्याओं का अंबार लगा हुआ था। मैंने विकास कार्यों की योजना बनाई। अब गांवों का विकास तेजी से किया जा रहा है। पुल पुलिया सड़क के विकास कार्य कराए जा रहे हैं। राज्य में गरीबी, भूखमरी, बेरोजगारी दूर की जा रही है। 2025 तक राज्य को मजबूत राज्य बनाएँगे, दूसरे से भीख नहीं मांगेंगे। वे सिमरिया के करबला मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के मौके पर जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि 23 नवंबर को बिरसा मुंडा की पावन धरती से शुरू हुआ यह कार्यक्रम 29 दिसंबर तक चलेगा। नौवीं कक्षा की छात्रा से सामूहिक दुष्कर्म, चार गिरफ्तार। Jharkhand के खूंटी जिले के तपकारा थाना क्षेत्र में एक नाबालिग का अपहरण कर सामूहिक दुष्कर्म मामले में पुलिस ने महिला समेत चार आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इस संबंध में तपकारा थाना में मामला दर्ज किया गया था। पुलिस ने इस मामले में युवकों को हिरासत में लेकर पूछताछ की थी और मंगलवार को इन्हें जेल भेज दिया गया था। चार आरोपियों में शहबाज खान व अरबाज खान दोनों भाई, हसनैन खान उर्फ गोलू और गुड़िया उर्फ तनीषा परवीन शामिल हैं। बताया जा रहा है कि क्रिसमस पर चर्च में प्रार्थना के बाद नाबालिग अपने मित्र के साथ घूमने चली गई थी। वहां युवकों ने उसके मित्र को डराया, धमकाया और नाबालिग को साथ ले गए।
मौसम विभाग, अफगानिस्तान में उठा विक्षोभ कमजोर पड़ने से रांची सहित लगभग पूरे झारखंड में आसमान साफ हो गया है। ऐसे में धूप की किरणें सीधे पड़ रही है और ठंड के मौसम में भी दिन में गर्माहट आ गई है। स्थिति यह हो गई है कि राजधानी सहित झारखंड के अन्य जिलों में तापमान में उतार चढ़ाव होने लगा है। मौसम केंद्र के अनुसार रांची में अमूमन दिसंबर के अंतिम सप्ताह में अधिकतम तापमान सामान्यतः 22 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है, लेकिन इस बार अधिकतम तापमान 25.2 डिग्री से ऊपर पहुंच गया है। इसी प्रकार न्यूनतम तापमान भी 10 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए, लेकिन वर्तमान में यहाँ 12.1 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो गया है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार 29-30 दिसंबर 2023 से पश्चिमी विक्षोभ एक बार फिर सक्रिय हो रहा है। इससे एक बार फिर झारखंड में 2 जनवरी 2024 की शाम से मौसम का मिजाज बदलने की पूरी संभावना है। म्यूचुअल फंड में निवेश करने के मामले में रांची सबसे आगे। रांची सहित पूरे झारखंड के लोग म्यूचुअल फंड में जमकर निवेश कर रहे हैं। लोग इसमें रुचि दिखा रहे हैं। निवेश में सबसे आगे रांची है, जबकि दूसरा स्थान पर जमशेदपुर और तीसरे स्थान पर धनबाद है। झारखंड में म्यूचुअल फंड का बाजार बावन हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़ रुपए पहुंच गया है। रांची में एमएफ का बाजार पंद्रह हज़ार छः सौ नब्बे करोड़, जमशेदपुर में चौदह हज़ार सात सौ तीन करोड़ और धनबाद में तेरह हज़ार सात सौ चौबीस करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। वहीं चौथे नंबर पर बोकारो और पाँचवें नंबर पर हजारीबाग है। बोकारो में एमएफ का बाजार चार हज़ार एक सौ सतासी करोड़ और हजारीबाग में पंद्रह सौ छिहत्तर करोड़ रुपए है। बता दें, झारखंड में कुल चौरासी प्रतिशत निवेश इक्विटी और सोलह प्रतिशत निवेश नॉन इक्विटी में हो रहा है। धन्यवाद।